बेईमान है Virat Kohli, चीटिंग करके Pakistan को हरा दिया। सोशल मीडिया पर Pakistan का विधवा विलाप जारी। Virat Kohli बेईमान है और उसने चीटिंग करके Pakistan को हरा दिया। पाकिस्तानी सोशल मीडिया इस दावे से भरा पड़ा है और उसके पूर्व खिलाड़ियों समेत क्रिकेट फैंस किंग कोहली पर बेईमानी का इल्जाम लगा रहे हैं। जब सवाल विराट के खिलाफ हो तो हमारा कर्तव्य बन जाता है कि तमाम सवालों का सटीक जवाब दुनिया के सामने लाए। Pakistan के खिलाफ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस के पहले मुकाबले में एक सौ साठ का टारगेट चेज करते हुए विराट ने अकेले तिरपन गेंदों पर एक सौ पचपन की स्ट्राइक रेट से बयासी नाबाद रन जड़ दिए और समूचे Pakistan को गम के समंदर में डुबो दिया। टीम इंडिया को चार विकेट से जीत दिलाते हुए दो हज़ार इक्कीस के वर्ल्ड कप में मिली हार का पूरा हिसाब चुका दिया। मामला भारतीय पारी के अंतिम ओवर का है। टीम इंडिया को जीतने के लिए सोलह रन चाहिए थे। हार्दिक पांड्या पहली गेंद पर बड़ा शॉट खेलने की फिराक में आउट हो गए। डी के आए और उन्होंने ओवर की दूसरी गेंद पर सिंगल लेकर स्ट्राइक किंग को दे दी। तीसरी गेंद पर विराट ने डबल लिया। अब तीन बॉल में तेरह रन बचे थे और चौथी गेंद कमर के ऊपर फुल टॉस। विराट ने डीप स्क्वायर लेग में जोरदार छक्का लगा दिया। अब दो बॉल पर सात रन चाहिए थे, लेकिन तभी अंपायर इरेजमस ने चौथी गेंद को नो बॉल करार दे दिया। विराट ने भी शॉट खेलते ही नो बॉल की डिमांड की थी। Pakistan के पूर्व खिलाड़ियों का भी कहना है कि ये नो बॉल नहीं थी। आईसीसी का नियम ये है कि हाई फुल टॉस के नो बॉल होने के लिए बल्ले से गेंद के कांटेक्ट के वक्त बॉल की हाइट कमर से ऊंची होनी चाहिए। साथ में दूसरा नियम ये भी है कि बल्लेबाज गेंद डालने से पहले आगे बढ़कर शॉट नहीं खेलना चाह रहा हो। जब आप इस गेंद को देखेंगे तो पाएंगे कि जब विराट ने शॉट खेला तो बॉल कमर से ऊपर थी। दूसरी बात यह कि विराट पहले से ही फ्रंट फुट पर खेल रहे थे और उन्होंने स्टेप डाउन करते हुए बड़ा शॉट खेलने का प्रयास नहीं किया था। यहाँ तक कि जब उन्होंने छक्का लगाया तो उनका पिछला पांव क्रीज को छू रहा था। मतलब साफ है, विराट की कोई गलती नहीं है और ये बॉल सचमुच नो बॉल थी। वसीम अकरम और वकार यूनिस जैसे कुछ पूर्व पाकिस्तानी गेंदबाज ये भी कह रहे हैं कि नो बॉल का निर्णय थर्ड अंपायर के पास रेफर किया जाना चाहिए था। उन्हें यह भी नहीं पता कि जब तक बल्लेबाज उस बॉल पर आउट नहीं हो जाता तब तक नो बॉल के लिए थर्ड अंपायर के पास जाने का कोई नियम नहीं है। फ्री हिट पर विराट बोल्ड हो गए और गेंद थर्ड मैन की दिशा में चली गई। इस दौरान डी के और किंग ने मिलकर तीन रन दौड़ दिए। पाकिस्तानी कह रहे हैं कि बोल्ड होने के बाद विराट रन कैसे दौड़ सकता है। आईसीसी का नियम कहता है कि अगर फ्री हिट पर विराट के बैट से लगकर बॉल विकेट पर लग जाती तो विराट जो रन दौड़ते वो उसके खाते में जाते। चूंकि बिना बल्ले को छुए गेंद सीधे विकेट पर लग गई थी तो तीन रन बाई के रूप में टीम इंडिया को दिए गए। तो साफ सुथरे शब्दों में समझा दिया है कि विराट ने कोई बेईमानी नहीं की है। नियम के तहत टीम इंडिया ने मुकाबला जीता है, जो पाकिस्तानी हार के बाद कोहली पर चीटिंग का आरोप लगाते हुए छाती पीट रहे हैं। अगले मुकाबले में फिर एक बार उनको सबक सिखाएगा। Pakistan को अपनी धुआंधार बल्लेबाजी से पानी पिलाएगा विराट।